अगर आप एंटी हेयर फॉल शैम्पू का यूज करते हो फिर भी आपके बाल और ज़्यादा गिर रहे, साथ ही आपके बाल ड्राई हो रहे, फ्रीजी हो रहे, तो साफ साफ दर्शाता है कि जो आपका शैम्पू है वो केमिकल से भरा हुआ है। इंडिया के अंदर ऐसी बहुत ही सारे ब्रांड्स है जो हर्बल शैम्पू के नाम पे आपको केमिकल भेज देती है। तो इससे बेटर है कि ऐसे शैम्पू को यूज करने से अच्छा कि आप घर पे शैम्पू को तैयार करें। अगर आपको घर पे शैम्पू बनाना नहीं आता तो आज की वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आज हम घर पे तैयार करेंगे फेनुग्रीक सीड से मीन्स मेथी दाना से शैम्पू, जो आपके बालों को पूरी तरह से सिल्की स्मूथ बनाएगा। अगर आपको स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम है उसको एक खत्म करेगा, आपके हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो हेयर फॉल की प्रॉब्लम थी वो खत्म होगी। और साथ ही अगर आपके बाल बीच में से टूटते हैं तो ये आपकी प्रॉब्लम को भी खत्म करेगा। मेथी दाना का शैम्पू बनाने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी मेथी दाना के पानी की। मेथी दाना का पानी बनाने के लिए आपको पानी के अंदर मेथी दाना डाल के उसको बिल्कुल भी बॉईल नहीं करना है। सबसे पहले आपको लेना है एक बर्तन और उसके अंदर आपको डालना है पानी। पानी को हम अच्छी तरह से बॉईल करेंगे और जब उसके अंदर एक उबाल आएगा तो हम पानी को दूसरे बर्तन के अंदर ट्रांसफर कर लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे मेथी दाना और साथ ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे Clove मीन्स लौंग। मेथी दाना हमारे हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिसे हेयर फॉल को कम करने का काम करता है। मेथी दाना में anti inflammatory and anti fungal properties पाई जाती है, जो हमारी स्काल्प की हेल्थ को इंप्रूव करता है और साथ ही अगर आपको Dandruff की प्रॉब्लम है तो Dandruff को भी खत्म करता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन जैसे कि A, B, C and K, इसके अलावा इसके अंदर पाया जाता है iron, calcium, potassium and phosphorus, जो हमारे हेयर फॉलिकल्स को नरिश करता है, हेल्थी हेयर्स को उगाने में मदद करता है। उन बालों के अंदर फ्रीजीनेस है, आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहते हैं, दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम है या फिर अगर आपके बाल बीच में से टूटते हैं तो इस सभी प्रॉब्लम्स को खत्म करता है। अगर हम बात करें Clove की, मीन्स लौंग की, तो लौंग हमारे बाल को स्ट्रॉन्ग बनाता है, बाल की ग्रोथ में ये हेल्प करता है और साथ ही Dandruff या फिर आपके स्काल्प के ऊपर कोई भी तरह का फंगल है तो उसे खत्म करने का काम करता है। गर्म पानी के अंदर मेथी दाना Clove डालने के बाद आपको इसको कवर कर देना है, जिसकी वजह से इसके अंदर जो भाप थी वो बाहर ना जा पाए। आपको इसको एटलीस्ट 10 से 15 घंटे तक कवर करके रखना है। 15 घंटे के बाद अपने आप पानी ठंडा हो जाएगा, साथ ही जो मेथी दाना था वो पानी के साथ मिक्स होके एक चिकना सा पानी तैयार हो जाएगा। 15 घंटे के बाद जो मेथी दाना का पानी है वो तैयार हो चुका है। तो हम इस टाइम पे मेथी दाना को पानी से अलग कर लेंगे। छन्नी की सहायता से आपको पानी को अलग कर लेना है और जो मेथी दाना बचेगा उसको आप पेस्ट बना के एज अ हेयर लेप की तरह यूज कर सकते हो। और ये पानी जो तैयार हुआ है हम इसका तैयार करेंगे शैम्पू। शैम्पू बनाने के लिए सबसे पहले हम बीकर के अंदर डालेंगे मेथी दाना का पानी और उसके अंदर आप ऐड करेंगे CMC powder. CMC powder का काम होता है कि आप जो भी चीजें इसके अंदर डालोगे वो अच्छी तरह से कंबाइन हो जाएगी, में से इमल्सीफाई का काम करेगा। CMC powder बहुत ही ज्यादा हल्का होता है, लाइट वेट होता है, जिसको मेथी दाना के पानी के अंदर डालने के बाद उसको एटलीस्ट ऐसी 8 से 10 घंटे के लिए छोड़ दे, जिसकी वजह से ये अपने आप मिक्स हो जाएगा। अगर आपने गलती से भी इसको मिक्स किया तो जो भी आप स्पून का यूज करोगे वो स्पून के ऊपर CMC powder चिपक जाएगा। तो हम इसको चेक करेंगे 8 से 10 घंटे के बाद, लेकिन इसको छोड़ने से पहले आपको इसको कवर करके छोड़ना पड़ेगा। जब तक ये अच्छी तरह से मिक्स होता है तब तक हम तैयार करते हैं हमारा दूसरा फेस, जिसमें आपको जरूरत पड़ेगी Coco glucoside की। Coco glucoside जो एक फोमिंग एजेंट है और ये माइल्ड क्लींजिंग का काम करता है। Specially coco glucoside baby products बनाने के लिए यूज होता है। इसके अलावा हम इसके अंदर ऐड करेंगे Olivem 1000। ये हमारे बालों को कंडीशनर करने का काम करेगा, हमारे बालों के ऊपर मॉइस्चराइजर को लॉक करने का काम करेगा। और लास्ट में इसके अंदर ऐड करेंगे SCI powder, जो एक फोमिंग एजेंट है और साथ ही ये हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। हमारी स्किन को, हमारे हेयर को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है और साथ ही बहुत ही अच्छा स्मूथ बनाता है, यानी ह्यूमेक्टेड होता है। तो जब भी आप अपने बालों को इसे वॉश करोगे तो आपके बाल बिल्कुल भी ड्राई नहीं होंगे, बिल्कुल भी फ्रीजीनेस नहीं होंगे। ऐसे प्रोडक्ट को मेल्ट करने के लिए आपको इसको गर्म करना होता है। तो जो हमारा मेथी दाना वाला फेस था और जो हमने Coco glucoside वाला फेस तैयार किया, उसको रखेंगे डबल बॉयलर के अंदर। 2 से 3 मिनट इसको अच्छी तरह से डबल बॉयलर में रखने के बाद आप देख सकते हो जो SCI वाला घोल था वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो इस टाइम पे जो हमारा मेथी दाना का लिक्विड था हम उसके अंदर ऐड करेंगे हमारा सेकेंड वाला घोल। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हो धीरे धीरे इसका जो कलर था वो चेंज हो रहा है। मैं जो हमारा शैम्पू था उसका जो पीएच लेवल है वो बढ़ चुका है। अगर आपको वीडियो में प्रॉपरली नहीं दिख रहा तो मैं आपको इसका पीएच चेक करके दिखा देता हूँ। आपको लेने पीएच पेपर और डायरेक्टली आपके शैम्पू के अंदर इसको डाल देना है। आप देख सकते हो इसका जो कलर है वो ग्रीन हो चुका है, मीन्स इसका जो पीएच लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है। शैम्पू को पीएच को मेंटेन करने के लिए हम इसके अंदर ऐड करना पड़ेगा Citric acid. एक बात का ध्यान रखें, Citric acid को एक साथ में ज़्यादा ऐड ना करें, पहले थोड़ा सा ऐड करें, उसके बाद उसको पीएच चेक करें। अगर पीएच मेंटेन नहीं हुआ है तो अगेन थोड़ा सा Citric acid ऐड करके पीएच को बैलेंस करें। मैं इसके अंदर थोड़ा सा ऐड करूंगा Citric acid, उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डिप करेंगे अगेन पीएच पेपर। आप देख सकते हो जो हमारा पीएच है वो ऑलमोस्ट 5.5 के अराउंड आ चुका है, जिससे जो हमारा शैम्पू है वो फाइनली तैयार हो चुका है। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे रोजमेरी एसेंशियल ऑयल। आप यहाँ पे कोई भी एसेंशियल ऑयल का यूज कर सकते हो या फिर आप यहाँ पे कोई भी फ्रेग्रेंस का यूज कर सकते हो। रोजमेरी एसेंशियल ऑयल जो हमारे बालों के ऊपर एक मैजिक की तरह काम करता है, जो हमारे हेयर फॉलिकल्स होते हैं उसको ताकत देने का काम करता है, उसके स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिसकी वजह से हमारा हेयर फॉल खत्म होता है। इवन अगर आपको बालने से टक्कलपन की शिकायत है तो रोजमेरी बाल को रिग्रोथ करने की भी ताकत करता है, मीन्स आपके जा चुके बालों को दोबारा से उगाने की भी ताकत रखता है। एसेंशियल ऑयल ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसके अंदर प्रिजर्वेटिव का यूज नहीं किया क्योंकि जो हमारा शैम्पू है वो 3 महीने तक बिल्कुल भी खराब नहीं होता। आप देख सकते हो कि अभी भी बहुत ही ज़्यादा लिक्विड है। इसको थिक बनाने के लिए, इसको शैम्पू के फॉर्म में लाने के लिए हम इसके अंदर ऐड करेंगे Xanthon gum. आपको लेना थोड़ा सा Glycerin, उसके अंदर आपको डालना है Xanthon gum. दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और जो घोल बनेगा उसको हम शैम्पू के अंदर ऐड करेंगे। शैम्पू के अंदर ऐड करने के बाद हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अभी भी ये थोड़ा सा लिक्विड ही है, लेकिन 2 से 3 घंटे के बाद जब Xanthon gum shampoo के साथ मिक्स होगा तो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। जिस तरह से मार्केट के अंदर शैम्पू मिलते ये उसी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम चेक करेंगे इसको 2 से 3 घंटे के बाद। अब देख सकते हो कि जो हमारा शैम्पू था वो फाइनली तैयार हो चुका है। अब इस शैम्पू को बोतल के अंदर स्टोर कर लेंगे और ये शैम्पू अब यूज करने के लिए तैयार है। इस शैम्पू की खास बात यह है कि बहुत ही ज्यादा माइल्ड होता है, तो 6 मंथ से बच्चे से लेके कोई भी उम्र की बड़ी व्यक्ति इसका यूज कर सकती है। इसका यूज करने से आपके हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, जिसकी वजह से अगर आपके बाल बहुत ही ज्यादा झड़ते थे तो 15 से 20 दिन के अंदर ही आपके हेयर फॉल को स्टॉप करेगा। अगर आपके बाल बहुत ही ज्यादा फ्रीजी रहते हैं, अगर आपके बाल बहुत ही ज्यादा ड्राई रहते हैं, ड्राइनेस को खत्म करेगा और आपके बालों को सिल्की स्मूथ बनाने का काम करेगा। अगर कोई स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम है, आपके बाल बीच में से टूटते हैं, तो इस प्रॉब्लम के अंदर भी ये बहुत ही अच्छे से काम करेगा। साथ ही ये आपके बालों की लेंथ को इम्प्रूव करने का भी काम करेगा। ये शैम्पू इतना ज्यादा फायदेमंद है कि इसको लगाने के बाद आपको बिल्कुल भी कंडीशनिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने इसके अंदर डाला था Olivem 1000 and Sci powder. साथ ही जो मेथी दाना डाला था उसकी वजह से आपके बालों को कंडीशनिंग करने का भी काम करेगा। इसे shampoo all in one shampoo है, जिसका यूज करने के बाद आपको कंडीशनर करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। जिस तरह से आप नॉर्मली शैम्पू करते हो उसी तरह से आपको इसका यूज करना है।
सबसे पहले अपने बालों को अच्छी तरह से वेट कर ले, गीला कर ले और उसके बाद थोड़ा सा शैम्पू लेके अपने स्काल्प के ऊपर अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद फिंगर टिप से उसको हल्के हाथों से रब करें। इसकी वजह से जो आपके स्काल्प के ऊपर डर्ट था, गंदगी थी, जो एक्सेस ऑयल था वो निकल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपके बालों के ऊपर ऑयल को निकाल देगा, लेकिन आपके बालों के ऊपर जो नेचुरल ऑयल होगा उसको पूरी तरह से नहीं निकालेगा। इवन अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आपके बाल को मॉइस्चर को लॉक करने का काम करेगा। ये मैजिकल शैम्पू की जो रेसिपी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही जो भी हमने इंग्रेडिएंट डाले उसका जो लिंक होगा वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस मैजिकल शैम्पू को घर पे तैयार करें, उसका जो फीडबैक होगा वो कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। अगर आपको मेरी माहिती यूजफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।